डाउट में रहेंगे। देखो लाइव क्लास का सबसे बेनिफिट है, अब बाद वाले जो क्वेश्चन डाउट में आ जाते हैं तो उसमें दिक्कत होता है। अभी जैसे आप बता रहे हैं कि एक भी क्वेश्चन डाउट रहेगा leverage का तो मैं उसको सॉल्व कर दूंगा बोर्ड पे ही, टेंशन खत्म। तो एक एक करके आगे बढ़ते जाते हैं। सर जो क्वेश्चंस रह गया होगा आप बता दीजिएगा, रोक दीजिएगा मुझे कि मेरा यहाँ डाउट रह गया, मैं फटाफट उसको करा दूंगा। ये 6.1 से स्टार्ट था, वन में सभी बच्चों को करा चुके हैं, वन में किसी का डाउट होना नहीं चाहिए। अगर फिर भी हो, सामने दिख रहा है, अभी भी बताएंगे तो मैं दोबारा बता दूंगा आपको। ऐसा नहीं है कि एक बार हो गया है तो फिर नहीं बताएंगे। लेकिन हाँ, अगर जो बच्चा आज ज्वाइन हुआ हो और वो सीधा बोले सर 6.1 हमें समझ में नहीं आ रहा, तो वो दिक्कत है। वो पहले आपको प्रीवियस क्लासेस देखेंगे फिर समझ में आएगा। वर्किंग कैपिटल का, वर्किंग कैपिटल का ठीक है, मैंने देख लिया, उसका करेंगे। ये कौन सा क्वेश्चन है भाई? अभी leverage की हम बात कर लें थोड़ा सा। वर्किंग कैपिटल मुझे अलग से ही करवाना पड़ेगा आपको, कॉल पे लेके मैं करूँगा। 6.2 में डाउट किसी का, मैं चेंज करता रहता हूँ, एक बार पूछूंगा, जिसका डाउट होगा बता दीजिएगा। आ, आ जाते हैं सर 6.3 में।
नहीं, पहले वाला दूसरा वाला चेंज और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, ऐसे भी हो सकता है। तो पहले ऐसे भी नहीं, इसमें सब कुछ
6.4 के बाद 6.6 भी हो गया था। 6.7 ये मैंने हिंट दिया था, हो गया था ये, आंसर आ गया।
हाँ मैं थर्ड वाला नहीं आता।
थर्ड
थर्ड जो पॉइंट था ना,
ब्रेक इवन पॉइंट वाला,
degree of operation, operating leverage increasing और डिक्रीजिंग, कौन सा ना इसका थर्ड पार्ट।
इसका थर्ड पार्ट तो यही है।
हाँ ये नहीं हुआ था, बाकी तो फर्स्ट सेकंड फोर्थ
इसमें तो आपको कंक्लूजन देना है, कुछ करना थोड़ी है, सिर्फ कंक्लूजन कहता है what conclusion would be from such a increase और डिक्रीज।
और कुछ नहीं
बढ़ता है तो आप क्या फैसला लेते हैं और घटता है तो क्या फैसला लेते हैं। 6.7 में 4000 यूनिट पर डीओएल नेगेटिव आ रहा है। बताइए ये 4000 यूनिट पे क्या डीओएल नेगेटिव आ रहा है इसमें?
नहीं, हाँ माइनस
हाँ कोई दिक्कत नहीं, चलेगा, बढ़िया है फिर तो, बहुत बढ़िया है।
ब्रेक इवन पॉइंट
माइनस फोर है तो इसका मतलब फिक्स कॉस्ट आप बहुत दूर तक आप एब्जॉर्ब कर चुके हो एक तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। अगर देखो वैसे आना नहीं चाहिए, प्रैक्टिकल लाइफ में तो नहीं होता ऐसा, लेकिन अभी क्वेश्चंस में आ रहा है तो जिसका माइनस में आया ओके है।
इसके बाद आते हैं सिक्स पॉइंट एट, मैंने नहीं कराया था और इसे होमवर्क में दिया था।
नहीं, ये नहीं दिया था।
हाँ
हाँ, ये वाला नहीं दिया। आपने कहा था नाइन दिया।
मैं करवाऊंगा, होमवर्क नहीं दिया ये।
ये नहीं दिया था, इसमें कुछ था वेट वेट कुछ करके था।
क्या था, क्या था इसमें भाई, क्या था?
नाइन दिया।
नाइन दिया था।
नाइन दिया।
सिक्स पॉइंट नाइन हो गया ये। इसमें किसी स्टूडेंट का doubt? Six point nine sir D negative बिल्कुल हो गया, हो गया, हो गया। सर पाँच हज़ार यूनिट नॉट डिफाइंड आ रहा है। हाँ हो सकता है पाँच हज़ार यूनिट पे नो डिफाइंड आ जाए, जीरो आ जाए आपका। जीरो तो नहीं, कुछ तो आ रहा होगा। पाँच हज़ार यूनिट पे क्या आ रहा था पिछले वाले क्वेश्चन में?
पाँच हजार उसका जीरो ही आ रहा था।
जीरो आ रहा है, हाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब फिक्स कॉस्ट बचा ही नहीं। चलिए
ये नहीं दिया था।
टेन दिया,
ये नहीं दिया था।
इलेवन दिया था, इलेवन बड़े वाला था ना, सात आठ। इसमें डाउट है? चलिए पहले हम बात कर लेते हैं इसकी टेन की। आज का एजेंडा जो है वो टेन देख लेते हैं और फिर टेन कर लेते हैं, है ना। टेन देख भी लेते हैं और टेन को कर भी लेते हैं, EPS वाला, और इसको प्रैक्टिकली समझ लेंगे। जैसे पिछली क्लास में फॉर्मूला बन गया था ऐसे ये कर लेंगे, क्योंकि इसके अंदर पूछा गया है calculate change in EPS if sales expected increase. Sales कितना इंक्रीज हो रहा है? सेल्स आर एक्सपेक्टेड इंक्रीज। चलिए ये नहीं होगा क्योंकि इसको इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और पहले देखें चेंज वाला, फिर आएंगे इस पे जहाँ पे दे रखा है percentage change in EPS, degree of operating leverage, degree of financial leverage, the company tax rate if sales is increase by ten. हाँ पहले ये वाला कर लेते हैं, फिर अभी देखो पीछे वाला अपने आप ही हो जाएगा। ये दिया नहीं था ना होमवर्क में मैंने। चलो कितने हमारे लेवल है, the company has the debt साठ हजार, तीस हजार, the capital structure of the company with the share. ठीक है ये कर लेते हैं, देख लेते हैं, दिख रहा है नहीं दिख रहा, दिख रहा है सभी बच्चों को।
कितने लेवल है मैंने पढ़े भी नहीं, लाइन खींच ली, चलो कोई बात नहीं। कहता है the share of capital of the company, यानी कंपनी का शेयर कैपिटल दे रखा है सर एक लाख रुपए, सॉरी दस लाख रुपए है सर। शेयर कैपिटल ना EPS निकालने के काम आता है, और एक शेयर दस रुपए का है तो नंबर ऑफ कितने होंगे, नंबर ऑफ अगर मैं आपसे शेयर पूछूँ तो नंबर ऑफ शेयर्स होता है हमारा, ये होगा दस लाख डिवाइडेड बाय दस, यानी मैं सिंपली कह भी सकता था और आपको दिख भी रहा होगा अपेरेंटली वन, आ, एक लाख रुपए, एक लाख रुपए नहीं है, अब एक लाख नंबर है ये, ठीक है। आगे कहता है the company has a debt capital, यानी कंपनी के पास सिक्स कितने परसेंट डेट है, टेन परसेंट का डेट है। ये डेट हमारे इंटरेस्ट निकालने के काम आएगा जो कि छह लाख की वैल्यू है। और मैं अगर यहीं पे आपको इंटरेस्ट बता दूँ तो मजा आ जाए, यानी साठ हजार का ब्याज, इसके ऊपर दस परसेंट निकाल लिया। The sales of the firm three lakh unit और सेलिंग प्राइस पांच का है। तो अब ये बात कर रहा है सर थ्री लाख यूनिट है, थ्री लाख यूनिट पे, ठीक है, एक लेवल पे तो हम कर ही लेते हैं। तो हमारा जो यहाँ सेल्स होगा that is three lakh into में फाइव, जो कि आ जाएगा पंद्रह lakh. Okay, and the variable cost three per unit, और वीसी इसमें से माइनस कर दें क्योंकि हमें स्टेटमेंट बनाना ही बनाना पड़ेगा। तो that is three lakh into में थ्री, कितने हो गए नाइन लाख, और इसको माइनस कर दे तो क्या रिजल्ट आता है, क्या बोलते हैं इसको, कंट्रीब्यूशन, जो कि आगे हमारा छह लाख। आगे बढ़ जाइए, the fix cost of account दो लाख, फिक्स कॉस्ट क्या है दो लाख है, माइनस कर दो फिक्स कॉस्ट दो लाख। पहले हम स्टेटमेंट बना लेते हैं, निकालना क्या है वो तो देख लेंगे। तो चार लाख आ गया हमारे पास, इसको हम नाम देंगे that is E B I T, E B I T. अब माइनस इंटरेस्ट कर ही दूं, मुझे तो पता ही है इंटरेस्ट, इंटरेस्ट है साठ हजार, तो आगे हमारा E B T that is आ गया हमारा तीन लाख चालीस हजार।
फिक्स कॉस्ट भी the company tax 35% on sales, तो टैक्स माइनस करेंगे अब 35% टैक्स, नहीं सेल्स नहीं, सेल्स के बाद फुल स्टॉप है, वो आगे की बात कर रहे हैं। टैक्स हमेशा प्रॉफिट पे होता है, 340 पे 35%, एक उन्नीस, तो अब ये आ गया प्रॉफिट, हाँ प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 221।
एक लाख
यहां तक स्टेटमेंट हर बच्चों को समझ में आ रहा है क्या? स्टेटमेंट हर एक स्टूडेंट को क्लियर है यहां तक? तो मैं आगे कहानी बढ़ूं कि क्या पूछ रहे हैं। इफ सेल्स इंक्रीज 10% बोल रहे हैं तो EPS में क्या चेंजेस आएगा ये पूछ रहे हैं। यहां तक कहानी हर बच्चे को समझ में आ गया। 6.11 एक्सप्लेन कर दीजिएगा, 6.11 हाँ मैं कर दूंगा, डोंट वरी अबाउट इट, मैं कर दूंगा। यहां तक हर एक स्टूडेंट को समझ में आया? किसी बच्चे को यहां तक डाउट है तो बताइए। बच्चा कह रहा है यस सर। अब यस सर डाउट है या नहीं है? अब यस हाँ वाला है या ना वाला है ये बता दो। यहां तक किसी स्टूडेंट को डाउट? भाई कमेंट में जवाब देना है, इतने सारे बच्चे हैं और कमेंट में आंसर नहीं कर रहे। No sir no doubt, okay okay, नहीं है नहीं है नहीं है। चलिए चलिए, बहुत अच्छी बात है, आपको यहां तक डाउट नहीं आया। अब क्वेश्चन क्या कहता है उसी क्वेश्चन के हिसाब से। अब हम अभी जो कर रहे हैं ना, एक हम एक सिंपल मैकेनिज्म कर रहे हैं, कोई हम फॉर्मूला नहीं लगा रहे हैं और कोई ऐसा कुछ काम नहीं कर रहे हैं जो कि बहुत ज्यादा हो। एक सेकेंड, तो हम बात कर रहे थे एक बड़ा ही ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल का मतलब सर एक सिंपल सा मैकेनिज्म जिससे आपको एकदम समझ में आएगा हाँ भाई ये तो ये हो रहा है। शॉर्टकट में क्या होता है कि ये क्यों हुआ, उस चीज को हम अवॉइड करते हैं। कहता है भैया आपका सेल्स बढ़ गया 10% से, तो सिंपल सी बात है जब सेल्स 10% से बढ़ेगा तो जो 3 लाख यूनिट है वो यूनिट कितने बन जाएंगे? अब 3,30,000 है 5 रुपए के हिसाब से है, तो आपको पता चल जाएगा ये कितने हो जाएंगे,
सोलह लाख पचास हजार।
1650। अब वेरिएबल कॉस्ट भी ऐसे ही निकाल लोगे,
नौ लाख।
सात लाख
नौ लाख नब्बे हज़ार।
नब्बे
अब आपका ये भी निकल जाएगा, कितने? सोलह सात कितने आ जाएंगे?
छह लाख साठ करनी है ना।
हाँ
छह लाख साठ हजार।
तो सेल्स इंक्रीज होगा तो वेरिएबल कॉस्ट नहीं होगा, छः साठ, छः साठ, फिक्स कॉस्ट माइनस दो लाख,
चार लाख साठ।
चार लाख साठ हजार। अब साठ हजार रुपये का इंटरेस्ट, ये बना चार लाख। देख रहे हो कहानी आपको बिल्कुल समझ में आ रहा है। अब फिक्स कॉस्ट याद रखिएगा, हर लेवल पे क्या रहता है, फिक्स ही रहता है। अब इसके ऊपर आपके चार लाख पे पैंतीस परसेंट, वन फोर्टी, और नाउ
एक चालीस। दो साठ।
दो साठ। अब क्वेश्चन क्या कहता है, पहले केस में कहता है कि भैया परसेंटेज कितना इंक्रीज हुआ EPS में, तो ये that is PAT ही हमारा EPS भी होता है, जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होता है इसको EPS भी बोल सकते हो आप कहीं ना कहीं। तो किसी दो डेटा मिल जाए और उसका परसेंटेज पूछूं तो बड़े आराम से निकाल सकते हो। तो परसेंटेज चेंज इन EPS क्या होगा, EPS। तो सिंपल मैं पहले इन दोनों का डिफरेंस लूंगा और उसके बाद बी बेस लूंगा। तो डिफरेंस कितना है हमारा, थर्टी नाइन थाउजेंड डिफरेंस आ गया, यानी इन दोनों का डिफरेंस लिया, इन दोनों का डिफरेंस आ गया थर्टी नाइन थाउजेंड, और उसको डिवाइड कर देंगे पता है किससे, दो इक्कीस से। जैसे लास्ट क्लास में मैंने सिखाया था, दुनिया का कोई भी चेंज निकालना हो ऐसे ही निकलता है, इसलिए तो आपको सिखाया जाता था इंडेक्स नंबर इकोनॉमिक्स में कि कैसे निकालते थे।
Seventeen point six five.
Two two one seventeen point seventeen point six four six five जो मर्जी कह लो राउंड फिगर में, ये आ गया हमारा परसेंटेज के टर्म्स में कि भैया हमारे इतने परसेंट क्या होंगे, चेंज हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। चेंज पूछा था तो हाँ इंक्रीज बोल सकते हो, इंक्रीज हो जाएगा। ये थोड़ा सा लॉन्ग मेथड हो गया, इसको हम एक वन स्टॉप में भी कर सकते थे, लेकिन उसके लिए आपको चाहिए degree of operating leverage, degree of financial, जो भी है हमारा वो चाहिए। वैसे financial leverage यहाँ पे चाहिए होगा। तो आइए चलिए पहले मैं वो तीनों leverages में यहाँ पे क्या हुआ, हमें साथ के साथ यहाँ पे मैं तीनों का पहले DOL निकाल देता हूँ। DOL, DOL का फॉर्मूला क्या है, कॉन्ट्री EBIT। तो बताइए इसका DFL बता दीजिए, हैं वन पॉइंट फाइव आ गया, इसका आ गया वन पॉइंट,
दूसरे वाले
दूसरा ये, इसका नहीं निकालना, पहले इसका ही निकाल लेते हैं।
कैसे करेंगे?
One point one seven.
पक्का? वन सेवन, ठीक है। मुझे साइज रिड्यूस ही रिड्यूस करना पड़ रहा है। इसके बाद डीसीएल निकाल लो, इनटू कर दो सिंपल,
One point seven.
One point seven six, ठीक है, वन पॉइंट सेवन सिक्स। अब ये आ गया हमारा, ठीक है।
उसने भैया दोनों लेवल का
किसका?
डिग्री ऑफ
चलो दोनों लेवल का बोल रहा है, degree of operating leverage two levels and degree of financial leverage two. चलो टू लेवल निकाल देते हैं, कोई बात नहीं, बात बन गई two level. One point Four two Three, आगे बता दीजिए
Four. Three. One point one five.
One point, आगे
One point six.
One point six four, ठीक है। अब हमें जानना है शॉर्टकट कुछ। शॉर्टकट मतलब अगर हम ये वाले रॉ को ना छेड़े और सिर्फ हमें ये तीन डेटा मिल जाए तो क्या, तो हमेशा याद रखिएगा जो EPS का कनेक्शन होता है ना, वो होता है EPS, EPS कनेक्शन जो होता है वो होता है डीसीएल से, क्योंकि EPS एकदम एंड है हमारा, ठीक है। तो हम अगर परसेंटेज चेंज इन EPS निकालना चाहें तो फॉर्मूला बन जाता है हमारा क्या, फॉर्मूला बन जाता है डीसीएल इनटू में percentage change, percentage change in sales, ये बन गया फॉर्मूला, ठीक है। अब कई जगह पे ये पूछ लेगा, कई ये पूछ लेगा, कई ये पूछ लेगा, तो हम इधर उधर तो कर ही सकते हैं। इक्वेशन जो कि हमने मैथमेटिक्स में सीखा हुआ है यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं उसका। तो अगर मैं यहाँ पे EPS परसेंटेज चेंज निकालूं तो डीसीएस क्या है, one point one six, one seven six, और सेल्स कितने परसेंट इंक्रीमेंट लगा था, दस, तो आपका जवाब क्या आ गया, सेवनटीन पॉइंट सिक्स परसेंट। देखो ये डायरेक्ट आ गया। तो उस केस में हमें ये लंबा चौड़ा कहानी नहीं करना पड़ती, समझ रहे हो बात को। तो आपसे कभी भी एग्जामिनर ये नहीं बोलेगा कि लंबे मेथड से करके दिखाओ, वो तो उसने तो बोला भैया परसेंटेज चेंज इन EPS बताओ, आप चाहे दो लाइन में आंसर दे दो उसको और चाहे वो डिटेल में दे दो। डिटेल में क्या होता है, बस हमें एक बार स्टेप तसल्ली रहती है मन की कि स्टेप बाय स्टेप हमने फॉलो किया है।
सर सेकंड लेवल में DOL 1.3 है, फिर बाद में बोला नहीं सही है, ओके ठीक है। तो यहाँ तक हमने आज क्या सीखा कि परसेंटेज चेंज इन EPS अगर आपसे पूछ ले तो किस तरीके से निकाले। अगर वही मैं पूछ लूं परसेंटेज चेंज इन सेल्स बताओ, तो हम क्या करेंगे, जो परसेंटेज चेंज इन EPS, और मजे की बात देखो परसेंटेज चेंज इन EPS भी बोल सकते हो और परसेंटेज चेंज इन पैट भी बोल सकते हो, क्योंकि EPS और पैट क्या है, दोनों सेम है, तो percentage change in profit after tax PAT भी बोल सकते हो, ध्यान रखिएगा इस बात का। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं पैट, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, या ईएटी भी बोल दो आप, अर्निंग आफ्टर टैक्स, बड़ा सिंपल सी कहानी है। चलो जी, अब पीछे वाला सवाल बड़े आसानी से हो जाएगा, जो मैंने बोला कि यार ये करते हैं, फिर मैंने लाइन खींच के छोड़ दिया। अब यहाँ बोलता है calculate percentage change in EPS is sales increase by 5%। तो अब आपको सबसे पहले क्या चाहिए शॉर्टकट में, डीसीएल चाहिए। अब डीसीएल निकालने के लिए आपको ईबीआईटी पता है, प्रॉफिट पता है और फिक्स कॉस्ट पता है, तो हमारा कंट्रीब्यूशन पता चल जाएगा। देखो डीसीएल का फॉर्मूला लिख लो, चलो पहले, चलो यही करते हैं, लिख लो DCL is equal to contri divided by EBIT या ईबी ईबीटी,
हाँ।
ईबीटी ना, ईबीआईटी तो चाहिए डोल, कौन सा डिग्री ऑफ ये चाहिए। अब कंट्रीब्यूशन ढूंढो, आप मुझे बता दो यहाँ पे कंट्रीब्यूशन कैसे निकलेगा, कंट्रीब्यूशन कैसे निकलेगा। तो मैंने बताया था आपको सर कंट्रीब्यूशन का एक फॉर्मूला ये भी होता है, फिक्स कॉस्ट प्लस में, जो कि आपको सामने सामने दिख रहा है, जो कि कितना बन गया कंट्रीब्यूशन आपका, फिक्स कॉस्ट ये है, प्रॉफिट ये है, तो 320 प्लस में 7 लाख यानी 10 लाख बीस हजार। चलो एक तो मिला कम से कम। और क्या चाहिए, ईबीटी। ईबीटी क्या होता है, अगर हम ईबीआईटी में से माइनस कर दें इंटरेस्ट, ईबीटी क्या होता है, बीटी इज इक्वल टू, अगर हमें ईबीआईटी में से माइनस इंटरेस्ट कर दें, यही होता है ना। तो अब अगर हम ध्यान से देखें तो कहीं क्वेश्चन में इंटरेस्ट दूर दूर तक मिला तो ठीक, नहीं इंटरेस्ट है तो आपको पता होना चाहिए कि ईबीआईटी ही ईबीटी बन जाता है। अगर इंटरेस्ट हुआ ही नहीं, मेरे इस वाले चार्ट में देखो कि अगर मेरे पास इंटरेस्ट नहीं होता तो ये भी 4 होता और ये भी समझ रहे हो मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं आपको? तो अगर इंटरेस्ट नहीं है तो ईबीआईटी ही क्या मानो, ईबीटी मानो। ईबीआईटी को ही क्या मानो, ईबीटी मानो। समझ रहे हो बात को? तो इस वाले सवाल में अगर नहीं दे रखा है तो अब हम थोड़ी बोल सकते हैं भाई क्वेश्चन गलत आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ईबीटी जो लेंगे वो लेंगे 11 लाख। अब कुछ बच्चे बोल सकते हैं कि सर ये तो हमारा ईबीआईटी है और आप ईबीटी के जगह ले रहे हो, तो भैया इस केस में ये इक्वल टू है हमारा, क्योंकि जब इंटरेस्ट एब्सेंट होता है तो EBIT is equal to EBT के बराबर हो जाता है। मतलब आपको अगर इनकम स्टेटमेंट है, अगर कहीं भी फंस जाओ, दिमाग इनकम स्टेटमेंट पे दौड़ा लो तो आपको समस्या का समाधान मिल जाएगा। तो यहां पे आपका क्या आया बताओ, ये 0.91 आ गया।
Zero point nine
अब 0.91 आया तो इसने पूछा परसेंटेज चेंज इन क्या बता दो ईपीएस, तो percentage change in EPS is equal to DCL into में परसेंटेज चेंज इन सेल्स, ये फॉर्मूला लगा देंगे। तो डीसीएल हमारा 0.91 है, इनटू में 5 कर दो, क्या है बताओ,
four point four point five five.
बस इतना चेंज होगा, 4 पॉइंट, चेक कर लीजिए, बुक है ना आपके पास, <clears throat> 10
वही। ये
क्या आ रहा है, क्या 20,
Point four four eight point four eight point four.
फिर आपने या तो ये गलत निकाला है फिर,
यार कंट्रीब्यूशन स्लैश
अरे हम तो भूल ही गए, प्रॉफिट बिफोर टैक्स तो दे ही रखा है, मैंने कमेंट भी नहीं देखा, किसी बच्चे ने बताया होगा।
और मुझे लग रहा था फिर मैंने सोचा कि नहीं सही।
नहीं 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 नहीं, मैं थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, चलो वो बोल दिया हाँ, लेकिन ये बात तो पता चली आपको खैर कि इंटरेस्ट ना हो तो ईबीआईटी सेम होता है, कम से कम ये तो पता चला, लेकिन हम तो ये देखना ही भूल गए, देखना ही भूल गए। और देखो कमेंट में भी बच्चों ने बताया नहीं बताया, देखते हैं, सर नहीं बताया। भाई आपको ये ख्याल रखना है आपको कि मुझे जगाते रहना है। चलो अब डिवाइड किससे करें, तीन बीस। अब बताओ क्या आया, डिवाइड करके बताओ, दस बीस, हाँ थ्री पॉइंट
हाँ।
क्या ग्यारह बीस,
E B I T है तो उससे टैक्स होने के बाद हो जाएगा ना फिर
प्रॉफिट बिफोर टैक्स ईबीटी, ये ईबीटी दे रखा है ना तीन बीस आपको,
प्रॉफिट
तो यही सीधा यूज करेंगे ना हम तो।
तो थ्री पॉइंट फोर
और कंट्रीब्यूशन ठीक है, कितना है
थ्री पॉइंट फोर
3.4। अब 3.4 से इंटू करो इसे
सेवेंटी आ जाएगा।
5 से, तो 17% आना चाहिए।
और यहाँ पे
10 20
मेरा तो थ्री पॉइंट वन एट तीन बीस में
तो 3.18 आ रहा है, 4 पता नहीं कैसे निकाला, कौन से गणित लगाते हो आप, और आप शुरू से ही गलत चलते हो, इसलिए जब आप बोलते हो ना तो मुझे लगता है कि एक बार चेक करना चाहिए। सेवन फाइव, पाँच ही परसेंट चेंज हुआ है ना। Calculate percentage if sales expected to increase by 5%, 15 point ये आना चाहिए 15.9375। बुक में आंसर चेक करिए क्या है,
ये बता रहा है twenty eight point four five
28 point दिखाइए एक बार, 28.45 कैसे ले लिया, 11 20
four variable cost profit
यहाँ पे एफ एल
starting वाली
दस दस बीस दस बीस
सर कंट्रीब्यूशन जो होता है वेरिएबल कॉस्ट प्लस प्रॉफिट होता है।
नहीं, फिक्स कॉस्ट प्लस प्रॉफिट।
हाँ फिक्स कॉस्ट में प्रॉफिट ही होता है।
हाँ ये कह सकते हैं कि ईबीआईटी में से अगर हम प्रॉफ, आ, वो माइनस कर दें फिक्स कॉस्ट, ईबीआईटी में से फिक्स कॉस्ट माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, वही बचना चाहिए, या तो क्वेश्चन में मिस्टेक है ये। एक ये भी हो सकता है ना आपका, ईबीआईटी कितने का है,
ग्यारह बीस
इसमें से माइनस करो प्रॉफिट, नहीं प्रॉफिट नहीं fix cost, EBIT plus fix cost होगा वो। ये क्वेश्चन भाई गलत है, अभी समझा देते हैं। 18 20 आ रहा है ना,
हम्म।
हम्म देखिए क्वेश्चन में क्या आ रहा है, हमारा आंसर 100% सही है। अब क्वेश्चन में जो है बनाने वाले के ऊपर है भाई क्या बनाया, मैं समझाता हूँ। हम ये जानते हैं कि वेरिएबल कॉस्ट के बाद कंट्रीब्यूशन बचता है, और कंट्रीब्यूशन जो होता है इसके अंदर दो ही चीज जुड़ बची हुई हैं, एक बची हुई है फिक्स कॉस्ट और एक बची है प्रॉफिट, क्योंकि अगर आप फिक्स कॉस्ट को ले लो दो लाख और प्रॉफिट को ले लो कितने, साठ, दो लाख, दो लाख और कितने, नहीं कहाँ गया प्रॉफिट, तो ईबीआईटी है ना, ये रहा, मैं नीचे आ गया थोड़ा, यानी ईबीआईटी, प्रॉफिट मतलब ईबीआईटी, फिक्स कॉस्ट ले लो और ईबीआईटी। और हमने कौन सा ईबीआईटी लिया था क्वेश्चन में पीछे, कहीं प्रॉफिट बिफोर टैक्स तो नहीं ले लिया हमने, ये गड़बड़ कर दिया ना। प्रॉफिट ये वाला, ये से प्रॉफिट ये लेना है, ये गड़बड़ कर दिया भाई, क्वेश्चन गलत नहीं है। यहाँ पे लेना है हमें ग्यारह बीस प्रॉफिट, ओहो मैं दोबारा कर रहा हूँ इसको, ठीक है, तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है। मुझे लगा क्वेश्चन में कुछ एरर है, बिल्कुल एरर नहीं है। प्रॉफिट जो लेना है ग्यारह बीस लेना है। अब मैं प्रॉफिट के जगह पे ना इसको ब्रैकेट में यही लिख देता हूँ ईबीआईटी, है ना, आप भी कभी लिख लेना ईबीआईटी। तो ये आएगा हमारा अठारह लाख बीस हजार। अब आ जाएगा ना हमारा, अब इसको रखना है अठारह लाख बीस हजार। अब बताइए क्या आता है, अभी आ जाएगा छः सात जो भी आना हो,
Five point six
five point six eight, अब फाइव पॉइंट सिक्स एट
Twenty eight point four three.
यही आ रहा था, ट्वेंटी एट पॉइंट, ठीक है ना। बुक के अंदर थोड़ा और लेंदी से कर रखा है, पहले उन्होंने डिग्री ऑफ operating leverage निकाला, फिर degree of combined leverage, financing leverage निकाला, फिर इसको इंटू करा, फिर कंबाइन निकाला। हमने थोड़ा शॉर्टकट ले लिया। अठारह लाख बीस हज़ार, चार लाख बीस हज़ार, चार लाख बीस हज़ार, आई डोंट नो क्या लिखा है आपने, समझ में आ गया। यानी हमारा ये, मेरा पर्पस ये था सर कि ये फॉर्मूला समझाऊं आपको, क्योंकि इस वाले सवाल में तो आपको सारा डेटा है तो आप ऐसे ऐसे करके चेंज कर सकते हो। इस पिछले वाले डेटा के अंदर जो अभी गया है उसके अंदर सेल्स नहीं था, तो वहां पे ये पॉसिबल नहीं है, तो वहां पे आपको किस पे जाना पड़ेगा, शॉर्टकट पे, जो ये फॉर्मूला अप्लाई कर।
भैया जब भी हम कंट्रीब्यूशन निकालेंगे तो फिक्स कॉस्ट वो प्रॉफिट ये भी है।
प्रॉफिट नहीं, प्रॉफिट ईबीआईटी प्रॉफिट ही तो है। अब नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स नहीं बोला मैंने, सिर्फ प्रॉफिट बोला। प्रॉफिट का मतलब अर्निंग बिफोर टैक्स, बस वहां पे ईबीआईटी नहीं लिखा था मैंने, प्रॉफिट लिखा नॉर्मली, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स वाला है ही नहीं वो, क्योंकि नेट प्रॉफिट तो वो होता है sales is equal to variable cost fix cost plus profit. Net profit तो उस प्रॉफिट यानी जीपी की बात हो रही है, उसमें से माइनस होके तब निकलता है हमारा।